नमस्कार दोस्तों, all टी टी तैयारी चैनल में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। साथियों, अगले साल सत्र शुरू होते ही बच्चों को मिल जाएगी पुस्तकें। ये पटना से न्यूज आ रही है, शिक्षा विभाग से न्यूज आ रही है। जिले के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले कक्षा एक से बारहवीं तक के विद्यार्थियों को नए शैक्षणिक सत्र 2025-26 में समय पर किताबें मिलें, इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। सत्र 2024-25 में पुस्तक वितरण में विलंब हुई, इसको देखते हुए बिहार शिक्षा परियोजना परिषद ने अगले साल सत्र होते ही अप्रैल में ही बच्चों को पुस्तक उपलब्ध कराने का निर्णय लिया है। अगले साल के लिए जिले के विभिन्न प्रखंडों से विद्यार्थियों की संख्या एवं विषय के आधार पर किताबों सूची मांगी गई है, ताकि विद्यार्थियों को सत्र शुरू होने के बाद पढ़ाई में दिक्कत ना हो। सत्र चौबीस पच्चीस में कक्षा एक से बारहवीं के कुल चार लाख विद्यार्थियों को किताबें बांटने में मई से जुलाई तक का समय लग गया है। विभाग के अनुसार सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को किताबों की सूची सितंबर तक भेजना है। विभिन्न प्रखंडों की ओर से तैयारी तैयार की गई सूची में फिलहाल कक्षा एक से एक के बच्चों के लिए जो भी है इतना सब कुछ दिया हुआ है। इसमें सबसे महत्वपूर्ण यह है कि नौ से बारह तक के जितने भी छात्र हैं उनको किताब नहीं दिया गया है, अभी तक नहीं दिया गया है इस सत्र का। अब देखिए कब तक दिया जाएगा। नौवीं से बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए भी किताबों की सूची तैयार कर ली जाएगी। अब किताब उनको तो इस सत्र में नहीं दिया गया है, अगले सत्र में दिया जाएगा। इसको लेकर के शिक्षा विभाग अभी से तैयारी कर रही है। बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देने के लिए किताब जो है वो बहुत ज़रूरी है और बच्चे किताब लेके नहीं आते हैं, वो सरकार के भरोसे ही रहते हैं कि कब किताब मिलेगी, कब किताब मिलेगी। तो ये पहल जो है पदाधिकारी का बहुत अच्छा पहल है, जल्द से जल्द किताब जो है मिल जाएगी और बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देने में सहूलियत होगा। तो साथियों, इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और अभी तक यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन ज़रूर दबाइएगा। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। सधन्यवाद साथियों।